हेलो दोस्तों, my name is Shubham Soni, welcome to my channel DJ classes. आज हम इस वीडियो में कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी का जीवन परिचय और साहित्यिक परिचय जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जीवन परिचय। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी Hindi के प्रमुख साहित्यकारों में से एक हैं, जिनकी रचनाओं का अध्ययन क्षेत्र अत्यंत व्यापक है। प्रभाकर जी का जन्म सन 1906 ईस्वी में सहारनपुर स्थित देवबंद ग्राम में एक सामान्य ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम पंडित रमादत्त मिश्र था, जो एक पुरोहित ब्राह्मण थे तथा इनकी आजीविका पूजा पाठ करवाना था। इनके पिता बड़े ही सरल स्वभाव वाले व्यक्ति थे, जिसका प्रभाकर जी पर पूरा असर पड़ा, किंतु माता का स्वभाव अत्यंत कर्कश और उग्र था। इन्होंने अपने एक संस्मरण मेरे पिताजी में अपने माता पिता का परिचय देते हुए कहते हैं कि वे दूध मिश्री तो माँ लाल मिर्च। ये बचपन से ही बड़े कुशाग्र बुद्धि वाले थे, जिन्होंने स्वाध्याय से Hindi साहित्य का गहन अध्ययन किया तथा अपने अनेक रचनाओं द्वारा Hindi साहित्य के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सन उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को यह महान आत्मा पंचतत्व में विलीन हो गई। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का साहित्यिक परिचय। प्रभाकर जी एक श्रेष्ठ साहित्यकार होने के साथ साथ एक सच्चे देशभक्त भी थे। इन्होंने अपनी रचनाओं द्वारा लोगों को स्वतंत्रता के लिए जागरूक किया। स्वतंत्रता दिलाने में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इनकी रचनाओं में भावात्मक, विचारात्मक, व्याख्यात्मक, गवेषणात्मक, अलंकारी आदि शैलियों का उचित उपयोग हुआ है। प्रभाकर जी की प्रमुख कृतियाँ जिंदगी मुस्कुराई, माटी हो गई सोना, भूले बिसरे चेहरे, आकाश के तारे, धरती के फूल, दीप जले शंख बजे, बाजे पायलिया के घुंघरू इत्यादि प्रभाकर जी की प्रमुख रचनाएं हैं। परीक्षा की दृष्टि से इनका जीवन परिचय अत्यंत महत्वपूर्ण है। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। Please like and share this video and subscribe my channel DJ classes.